सब्सक्राइब करिए Women Corner YouTube चैनल को और बेल आइकन को दवाईए डिलीवरी के बाद 15 दिनों तक कैसे करें अपनी वा शिशु की देखभाल शिशु जन्म के बाद शुरुवाती 15 दिन मां और बच्चे दोनों के लिए मुश्किल होती हैं बच्चे के लिए सब कुछ नया है और मा के लिए भी यह एकदम नया अनुभव है शुरुवाती 15 दिन में आपको शिशु को उठाना, गोद में लेना, दूद पिलाना, आदी कारियों में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है डिलीवरी के बाद चाहे जो मौसम हो शुरुवाती 15 दिन तो आपको थोड़ा ओड़ कर ही रखना चाहिए क्योंकि आपका शरीर कमजोर हो गया है और आसानी से बिमार हो सकता है इसका सीधा असर आपकी नन्ही शिशु पर पड़ेगा, इसलिए सावधानी बढ़ते शिशु को समय पर दूद पिलाना बेहत जरूरी है चाहिए वह सो जाए, उसे उठाएं और दूद पिलाएं 15 दिनों तक सिर्फ आराम करें, कुछ भी काम करने की गलती ना करें अभी आपका शरीर बहुत ठका हुआ, वह कमसोर है और इसे रिकवर होने के लिए थोड़ा समय दे शिशु को किसी भी सदस्य या अन्य किसी मिलने जुलने वाले को छूने ना दे चाहिए उन्हीं बुरा ही क्यों ना लगे यहे आपके शिशु के स्वास्ते के लिए बेहत जरूरी है आप अपने खान-पान का विशेश ध्यान रखें यहे आपकी रिकवरी पीरियड है आप जितना पौश्टिक खाना खाएंगी उतना जल्दी वा आसानी से रिकवर होंगी साथ ही आपके द्वारा खाई गए खाने का सीधा असर आपके शिशु को होगा दवाई भी समय पढ़ ले ओपरेशन से डिलिवरी होई है तो आपको अधिक साबधानी रखने की आवशकता है इस्तनपान में कैबार आपको अनेक समस्याओं का सामना करना पर सकता है पर इसका मतलब यह नहीं के आप हार मान ले इस्तनपान कराती रहे कुछ समय बाद सब सामान्य होने लगेगा चिंता ना करें और ना डरें खुश रहें अपने प्रश्णों को कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम आपको इनका जवाब दे सके साथ ही यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और दोस्तों को शेयर करना ना भूले हमसे जुड़े रहने के लिए शुक्रिया